तो कैसे हो चैंपियंस ऑफ द वर्ल्ड, मैं हूं 3dxchetan एंड आज हम बात करने वाले हैं cm Punk के ड्रीम मैच के बारे में। लेकिन उसके पहले बहुत सारी ऐसी चीजें, सबसे पहले निक ऑल्डिस से शुरू करते हैं जो स्मैकडाउन आने वाली है। लिटरली अभी परसों ही स्मैकडाउन आएगी और उसके अंदर अपेरेंटली निक ऑल्डिस बहुत बड़ी Announcement करने वाला है and we are really looking forward to it because वो स्पेशली जिस तरीके से कहा गया है, मेरे को ऐसा लग रहा है कि वो special announcement definitely Roman Reigns, the Rock, Elimination Chamber, Cody Rhodes, Seth Rollins, इनके अराउंड सराउंड करने वाली है। और बहुत अच्छी भी बात है, राइट? हमें roman reigns और द रॉक में से किसी का तो मैच देखने को चाहिए ना चेंबर के अंदर। अब chamber pay per view just because Australia में हो रहा है डज not mean कि हम कहेंगे कि अरे चलो ठीक है ऑस्ट्रेलिया में हो रहा है हम सह ले, नहीं, हमें बड़ा मैच भी चाहिए भाई। तुम चैंपियनशिप मैच कोई सा नहीं देना क्या? तुम्हारा Seth Rollins इंजर्ड है, ठीक है भाई, roman reigns को दे दो। अच्छा roman reigns तो वैसे ही इंजर्ड वाली हरकतें करता है ना कि भाई roman reigns का तो मैच हमें दिलाओ यार, कुछ तो करो। roman reigns ने द रॉक को टैग टीम में डाल दो अगेंस्ट कोई भी उठा लो यार, D I Y D X उठा लो, डी आई एक्स। <laughs> नहीं, मैं सही में बता रहा हूँ आपको, ये जो Announcement होने वाली है ना, ये roman reigns के मैच से मेरे को नहीं लग रहा होने वाली है, बिकॉज एक और चीज पता चली है वो ये कि चेंबर के अंदर ग्रेसन वॉलर इफेक्ट होगा और उस इफेक्ट के अंदर यानी कि उस शो के अंदर Cody Rhodes and Seth Rollins होने वाले हैं, विच मींस कि जो हो सकता है, I am just guessing कि wrestlemania के लिए क्या पता ये टैग टीम मैच तो नहीं सोच रहे इस बार। इस बार कहीं ऐसा है कि सिंगल्स मैच हो ही ना, क्योंकि मेरे को जो यहां से अंदेशा दिख रहा है इस ग्रेसन वॉलर इफेक्ट से कि जिस तरीके से Seth Rollins ने प्रपोजल दिया है, जिस तरीके से Cody Rhodes ने अभी तक एक्सेप्ट नहीं किया है, तो क्या पता चेंबर के अंदर इनके बीच सुलह हो जाए कि हाँ चलो ठीक है, सही कह रहा भाई, तो हम दोनों मिलके कुछ करेंगे, और फिर दोनों मिलके wrestlemania में टैग टीम ले रहे हैं, मैच ले रहे हैं against Roman Reigns and the Rock, which which might be a bad decision considering कि ये टैग टीम मैच किसे चाहिए भाई। भाई टैग, भाई टैग टीम मैच क्या यार, हद है यार। मतलब मैं समझ सकता हूँ Seth Rollins इंजर्ड है, द रॉक तो अब पता नहीं कैसे ही लड़, लड़ता होगा, तो ऐसे में टैग टीम मैच ज्यादा सेंस बनाता है, बट स्टिल wrestlemania है, wrestlemania में टैग टीम हमें ट्रिपल थ्रेट दे दो चलेगा, फेटल फोर वे दे दो चलेगा, लेकिन टैग टीम नहीं यार। अब Cody Rhodes पंगे वंगे ले लेगा तो अलग बात है, बट ग्रेसन वॉलर इफेक्ट मेरे को लगता है कि बहुत बढ़िया शो जाने वाला है। And hats off to W W for just using Grayson Waller like this, समझ रहे हो? ये मेरे को बहुत अच्छी चीज लगी wwe की। उन्होंने कहा कि यार तुम दोनों का सेगमेंट करा तो सकते हैं, लेकिन एक और को अगर हम इसमें यूज करें तो वो ग्रेसन वॉलर है, राइट? ग्रेसन वॉलर ने बड़ी बड़ी चीजें कर दी हैं ऑलरेडी wwe के अंदर अपने सिर्फ इस शो से, मैच में भले ही उतना नहीं, लेकिन शो से तो भाई बहुत कुछ कर रहा है। And I am really excited for this segment कि क्या होने वाला है Seth Rollins and Cody Rhodes में। बट उससे भी पहले इस स्मैकडाउन में बंदा क्या Announcement करने वाला है यार। अब माय गेस इज कि Maybe maybe Roman Reigns and The Rock का टैग टीम मैच, बट नहीं यार कैसे, ना ना ना, it's just it's just too unpredictable right now. और अगर इसके अलावा वो किसी और से रिलेटेड है, सोचो उन्होंने ये बोल दिया कि and the special announcement is कि आज से कैरियन क्रॉस अपनी बीवी के साथ नहीं घूमेगा, या फिर लोग कहेंगे भाई यार ये क्या पका दिया तुमने। अनदर थिंग जो कि जॉन सीना के एक कोट अभी चल रहा है, मतलब कोट के जॉन सीना ने एक चीज़ कही रिसेंटली, उन्होंने ये बताया कि जब मैं स्टार्टिंग में रूथलेस अग्रेशन एरा के टाइम पे आया आया था, छोटे चड्डा पहनता था जिस टाइम पे, तो उस टाइम पे ट्रिपल एच और विंस मैकमैन वो बंदे थे जो कि चाहते थे कि मैं फायर्ड हो जाऊं, जो कि मुझे दिल से हेट करते थे। और विंस मैकमैन कभी ये बात एडमिट नहीं करेंगे, कोई भी एडमिट नहीं करेगा, but that time they use to hate me और वो मुझे चाहते थे फायर हो जाऊँ मैं। और ये बहुत वियर्ड स्टेटमेंट है coming from guy like John Cena. John Cena वो बंदा है ज-, जो, जो कि अगर आपने मर्डर भी कर दिया है ना तो भी वो उसमें भी पॉजिटिविटी निकालेगा, बोलेगा कि हाँ कोई बात नहीं, आपने थोड़ा ज़्यादा टाइम लिया, तो ये आपके लिए अच्छी बात है कि आप उसको एकदम से नहीं मारना चाहते थे, आपने थोड़ा टाइम लिया, यानी कि आप थोड़े अच्छे इंसान हो। तो उसमें भी पॉजिटिविटी ढूंढने वाला बंदा अगर ऐसी चीज़ बोल रहा है, इसका ये मतलब है कि लेजिट विंस मैकमैन और ट्रिपल एच हेट करते थे जॉन सीना को, विच इज ठीक है यार। अब स्टार्टिंग में क्या, देखो जॉन सीना आपको अब दिख रहा है ना, जॉन सीना आपको अब दिख रहा है, लेकिन स्टार्टिंग में कोई क्या ही बोल सकता है, बाद में जाके कोई कैसा स्टार बनेगा ये किसी के हाथ में नहीं है ना, तो फिर ऐसे में क्या आपको बोल सकते हैं। हाँ उसके बाद में अगर हेट हो रहा होता तो फिर ज़्यादा अजीब लगता। उसके अलावा एक और ट्वीट जो मेरे को बड़ा मस्त लगा एंड द कैप्शन है कि W W never saw a greater low, low than this, यानी कि wwe ने इससे बड़ा लो अपनी करियर में नहीं देखा जब Seth Rollins यूनिवर्सल चैंपियन बने and Kofi Kingston WWE champion बने। देखो मैं आपको बता रहा हूँ, I love Seth Rollins, but there is something about 2019 के wrestlemania के बाद वाला Seth Rollins that I fucking hate man. It's like I want to puke. इतना बुरा, इतना बुरा कोई कैसा दिख सकता है चैंपियन यार। Seth Rollins अब भी तो चैंपियन है, Seth Rollins 2015 में भी तो चैंपियन था। ऐसा क्या था कि 2019 में ही बेड़ा गर्क हुआ हो, ऐसा गर्क हुआ कि बेचारा कोफी किंगस्टन, भाई एक तो पता नहीं क्या तलवार सी लटक जाती है, जैसे अगर ब्रॉक लेसनर पे चैंपियन है कोई नहीं, roman reigns पे चैंपियन है कोई नहीं, जैसे कोफी किंगस्टन जैसे बंदों पे चैंपियन है, अब देखते हैं भाई तू कैसा करेगा, अब करके दिखा भाई कुछ तू अलग, तू कुछ भाई कुछ अलग फाड़ के दिखा भाई, तो उस पर एक अलग ही प्रेशर आ गया। बेचारा कह रहा कि यार ये मैं, मैं तो भला ही चैंपियन बना। Road to Seth Rollins and Kofi Mania were great. Seth Rollins का ब्रॉक लेसनर को डीथ्रोन करना एक अलग ही चैलेंज था, क्योंकि देखो एवरीबॉडी वाज लाइक ये Seth Rollins कैसे हरा सकता है, right, but they want to root. उसके पहले के जितने भी सेगमेंट्स होते wrestlemania के पहले everybody was loving it, Seth Rollins के लिए फेवर में थे, बट चैंपियन बनने के बाद अबे तुम क्या कर रहे हो, बेरन कॉर्बिन से लड़ रहे हो, ये कोई राइवलरीज होती है, स्टॉम्पिंग ग्राउंड, ऐसे ऐसे पेपर व्यू। भाई 2017 से 2019 का wwe तो याद ही मत दिलाओ। मैं, मैं डेफिनेटली अग्री करना चाहूंगा जब set of champions Seth Rollins and Kofi Kingston were the worst.
Absolutely freaking worst. No hate to Seth Rollins and Kofi Kingston, but the title reign was pure utter garbage. This is my opinion and I would love to know your opinions कि उस टाइम पर जब आप wwe देख रहे थे तो क्या आपको ये पसंद आया था या नहीं, और अगर आया था तो मेरे को ये भी लिख के बताओ कि क्या आप 2017 के बाद से wwe देख रहे हो, क्योंकि अगर उसके बाद से देख रहे हो देन देर आर चांसेस कि आपको ये रेन पसंद आए होंगे। अबे यार एक तो ये बड़ा भाई, ये jeff hardy का कुछ तो पता नहीं मैच चल रहा होगा सैमी गवार के साथ, अभी आई है क्लिप आज, आई थिंक डायनामाइट होगा कुछ तो होगा, उसमें सैमी गवार ने ऐसी फ्लिप मारी कि jeff hardy के मुंह पे जाके गिरा है इतनी बुरी तरीके से। मेरा फेवरेट jeff hardy, अगर आपको पता होगा, AJ Styles jeff hardy, तो इनको देख के मेरे को बुरा, मतलब मेरे को पता है कि तूने सबसे दुनिया का सबसे गंदा डिसीजन लिया है ऑल एलीट wrestling में जाके। जब तू टीएनए में गया था ना बहुत बढ़िया था, लेकिन All Elite Wrestling is the worst pathetic promotion. वहां जाके अपना तुम जो शरीर का सत्यानाश कर रहे हो, क्यों कर रहे हो यार भाई। wwe में तुम जब थे तब तुम ऊपर से तुम बिल्डिंग से भी कूद जाते थे, कुछ नहीं होता था, लेकिन तुम्हारे ऊपर कोई जबरदस्ती थोड़ी एक्सीडेंट कर रहा है भाई। इधर तो अलग ही नशे चल रहे हैं। और मैं आई थिंक ये क्लिप नहीं दिखा पाऊंगा शायद से, because W W all elite wrestling वालों की ईगो इतनी है कि जहां पर भी बुरा दिखाया जाएगा हम स्ट्राइक मार देंगे, तो इसीलिए मैं उसका लिंक जो है ना वो डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। ऐसा तो है नहीं कि मैं दिखाऊंगा नहीं, हरकतें तुमने करी है तो फिर वो दिखाएंगे भी। इतना बुरा लग रहा है भाई jeff hardy के लिए, कसम से बता रहा हूँ। And finally let's talk about Stone Cold Steve Austin and CM Punk, the dream match that we have been talking about since 2013। Exactly भाई मैं सही में सोचता था यार cm punk या austin की शर्ट क्यों पहन के आ रहा है भाई, austin की शर्ट क्यों पहन के आ रहा है। ओ सॉरी 2013 बोला गया मैंने ब्रो, 2011, ये तो 12 साल से पहले की बात है भाई साहब। ये तो बहुत बड़ा ड्रीम मैच है। स्पेशली अब stone cold steve austin ने भी बोल दिया कि हम ऐसी, जब cm punk से ड्रीम मैच के बारे में पूछा गया तो उन्होंने कहा कि नेवर से नेवर, प्लस उन्होंने इस चीज़ को भी डिनाई नहीं किया कि वो दोबारा wrestle कर सकते हैं। उन्होंने कहा कि अपॉर्चुनिटी आती है तो मैं लड़ूंगा, और हमने क्योंकि देख रखा है कि वो केविन ओवेंस के साथ लड़ चुके हैं wrestlemania मेन इवेंट के अंदर, तो ऑब्वियसली पॉसिबिलिटीज आर एंडलेस। अभी देखो roman reigns का सिनेरियो मेरे को लग नहीं रहा कि cm punk के साथ आएगा अगली wrestlemania में, but CM Punk versus Austin ये बहुत अच्छा प्रोग्राम चला सकते हैं। मैं कह रहा हूँ एक साल लंबा प्रोग्राम चलाओ, just with the mics, just with the words and the pure story lines. CM Punk versus Stone Cold Steve Austin बहुत बढ़िया मैच हो सकता है, mark my words, with the with the heated rivalry जो इनके बीच होगी ना, और माइक पे पता है आपको दोनों कैसे बैड एस है, राइट। और मैं सोच रहा हूँ कि ये क्या wrestlemania होगी जिसमें austin भी लड़ेगा, जिसमें रॉक भी लड़ेगा।
एटीट्यूड एरा के दोनों प्राइम बंदे लड़ने वाले, और मीनवाइल roman reigns भी होगा, cm punk केविन। भाई मैं, मेरे को लग रहा है wrestlemania 41 ग्रेटेस्ट wrestlemania बनने के चांसेस हो सकते हैं, बट अभी तो खैर wrestlemania 40 का ही नहीं पता अभी क्या चल रहा है। cm Punk versus Austin के तो ड्रीम मैच की बाद की बात है, अभी पहले जो दिख रहा है हमें तो वही नहीं पता चल रहा है कि ये होगा भी कि नहीं होगा। कमेंट्स में लिख कर बताना खैर आप cm Punk versus Austin देखना चाहोगे या नहीं। और साथ ही साथ jeff hardy वाली क्लिप देखना भाई, बहुत बुरा लगा। कमेंट्स में लिखो। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक करो, शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करो।
Wrestling fan, हाँ, ट्राइबल चीफ मेरी जान, बट वीडियो सच लगे तो सब्सक्राइब करके मान। uh, ये कोई तो बंदा यार है, एजे भी पुराना प्यार है, और से बड़ा पंगा करता मैं टोनी को नंगा। 3dxchetan, आपका wrestling fan, 3dxchetan, 3dxchetan, आपका wrestling friend, 3dxchetan, आपका wrestling friend, 3dxchetan.